जय हिंद, जय शिक्षक। Welcome back to my channel. आज इस वीडियो में मैं निष्ठा का मॉड्यूल आठ, जो कि पर्यावरण शिक्षण पर आधारित है, उसके कुछ मुख्य बिंदु पर चर्चा करूंगी और उससे संबंधित जो प्रश्न है वो आपको बताऊंगी। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, और यदि अच्छा लगे, यूज़फुल लगे तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा, और यदि मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। मॉड्यूल आठ है पर्यावरण, और ये रुक जाओ यार। मॉड्यूल आठ है पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र। यदि हम इसके बिंदुओं की चर्चा करें तो यह निम्न बिंदुओं पर चर्चा करता है। पहला है मॉड्यूल के अधिगम के उद्देश्य, प्राथमिक स्तर पर प्रकृति, स्थिति और पाठ्यक्रम संबंधी अपेक्षाएं, सीखने के प्रतिफल और शैक्षणिक दृष्टिकोण। शैक्षणिक दृष्टिकोणों को समझाने के लिए जल विषय का एक उदाहरण के रूप में लिया गया है। विविधता, जेंडर, कला और सौंदर्य मूल्यों आदि जैसे मुद्दों की देखरेख के भी यथासंभव समुचित प्रयास किए गए हैं। इसमें यह भी शामिल है कि कैसे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के साथ आकलन को समेकित किया जा सकता है। इस अधिगम के उद्देश्य हैं कि इस मॉड्यूल को पढ़ने के बाद हम सक्षम हो जाएंगे। पहला, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की एक समेकित पाठ्यक्रम क्षेत्र के रूप में सराहना करने में। दूसरा, पाठ्यक्रम में शामिल इसके उद्देश्यों को अवधारणाओं और मुद्दों के साथ संबद्ध करने और वर्णन करने में। बच्चों के लिए उनके संदर्भ और ज़रूरत के हिसाब से विशेष अधिगम अनुभवों की योजना और रूपरेखा तैयार करने में। सभी शिक्षार्थियों को सार्थक रूप से संलग्न करने के लिए अधिगम अवसरों के सुनियोजना में। ईवीएस में सीखने के प्रतिफलों के साथ अधिगम प्रगति की रूपरेखा बनाने के लिए विभिन्न आकलन रणनीतियों का उपयोग करने में। सभी शिक्षार्थियों को सार्थक रूप से संलग्न करने के लिए अधिगम अवसरों की सुयोजना में ईवीएस में सीखने के प्रतिफलों के साथ अधिगम प्रगति की रूपरेखा बनाने के लिए विभिन्न आकलन रणनीतियों का उपयोग करने में। अब चर्चा करते हैं पाठ्यचर्या क्षेत्र में पर्यावरणीय अध्ययन राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 ईवीएस कक्षा तीन से पाँच तक ऐसे विषय के रूप में देखती है जो विज्ञान, प्राकृतिक और भौतिक, सामाजिक अध्ययन, प्राकृतिक, भौतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाओं तथा मुद्दों को समावेशित करता है। वास्तविक दुनिया के संपर्क में आने से बच्चों को विभिन्न सामाजिक मुद्दों जैसे जेंडर पक्षपात, अधिकार वंचित करना, बाल मजदूरी, अशिक्षा, ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जाति और वर्ग असमानताएं, विशेष आवश्यकता वाले लोगों, बुजुर्गों तथा रोगियों की चुनौतियों का सामना करने का अवसर मिलेगा।
ईवीएस में पाठ्यचर्या और अपेक्षाएँ और सीखने के प्रतिफल क्या हैं? पाठ्यचर्या की अपेक्षाओं से आशय उन संभावनाओं से है जो व्यापक हैं, जिनका उद्देश्य अधिगम के चरण को पूरा करता है, जबकि सीखने के प्रतिफल इन अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए मानदंड प्रदान करते हैं। प्राथमिक चरण के लिए ईवीएस में पाठ्य चर्चा संबंधी अपेक्षाएँ नीचे दी गई हैं। पहली अपेक्षा है परिवार, पौधों, जानवरों, भोजन, पानी, यात्रा और आश्रय जैसे दैनिक जीवन से संबंधित विभिन्न अनुभव के माध्यम से निकटतम और विस्तृत परिवेश के बारे में जागरूकता प्राप्त करेंगे। निकटतम परिवेश के लिए प्राकृतिक जिज्ञासा और रचनात्मकता का मौजूदा वातावरण में प्राकृतिक, भौतिक और मानव संसाधनों के लिए पोषण करेंगे। संवेदनशीलता विकसित करेंगे। समानता, न्याय, मानवीय गरिमा और अधिकारों का सम्मान से संबंधित मुद्दों को चिन्हित करेंगे और उन्हें उठाएँगे। ईवीएस में सीखने के प्रतिफल क्या हैं? वस्तुओं और गतिविधियों या अतीत और वर्तमान के बीच में ये अंतर करते हैं। सरल मानक इकाइयों में स्थानिक मात्रा और समय का आकलन तथा सरल उपकरण प्रणालियों का उपयोग करके सत्यापित करते हैं। वस्तुओं, गतिविधियों, स्थानों पर विभिन्न तरीकों से टिप्पणियों, अनुभवों, सूचनाओं को दर्ज करते हैं और प्रतिमानों का पूर्वानुमान लगाते हैं। चित्र, रूपरेखा, प्रारूप, मॉडल, नक्शे, कविताएँ और नारे बनाते हैं। पालतू जानवरों और आसपास के अन्य जीवों के लिए संवेदनशीलता प्रदर्शित करते हैं। ईवीएस के शिक्षण अधिगम के लिए संसाधन और रणनीति हैं। बच्चे स्वभाव से जिज्ञासु होते हैं और उनके ये सवाल अन्वेषण वृत्ति और चीज़ों के होने के पीछे के कारणों को लेकर आग्रहों में व्यक्त होता है। बच्चे ज्ञान के निष्क्रिय प्राप्तकर्ता नहीं हैं, बल्कि सभी बच्चे स्वयं अधिगम में सक्षम हैं। शिक्षकों को मात्र सूचना प्रदाता बनने की बजाय सुविधा प्रदाता यानी कि सुगमकर्ता बनने की आवश्यकता है। अवलोकन करना, चर्चा करना, व्यक्त करना, स्पष्ट करना, वर्गीकरण करना, संवाद करना, प्रयोग करना, पूर्वानुमान लगाना आदि प्रक्रियाओं को शिक्षक अपने कौशल का इस्तेमाल करके सार्थक बनाएँ। परियोजनाएँ। परियोजनाएँ एक महत्वपूर्ण शिक्षण साधन का गठन करती हैं जिसे किसी व्यक्ति या विद्यार्थियों के समूह को आवंटित किया जा सकता है। शिक्षा परि परियोजनाओं को विषयवार या अध्यायवार पहचान करने और परियोजनाओं की योजना बनाने तथा रूपरेखा तैयार करने में विद्यार्थियों की भागीदारी सुनिश्चित कर सकता है। चर्चा समूह में सामाजिक संपर्क के माध्यम से अधिगम में मदद करती है। ज्ञान का सार्थक निर्माण तब होता है जब विचार और अनुभव दूसरों के साथ चर्चा के माध्यम से साझा किए जाते हैं। शिक्षक समकालीन प्रासंगिकता के मुद्दों और सरोकारों पर अपनी चर्चा को आगे बढ़ाने के लिए अखबार के विवरण, टीवी रिपोर्ट्स या कुछ केस स्टडी का उपयोग कर सकते हैं। प्रयोग और अन्वेषण। प्रयोग और अन्वेषण बच्चों को जाँच करने, निरीक्षण करने, सृजन करने, चर्चा करने, गंभीर रूप से सोचने, वर्गीकृत करने, विश्लेषण करने, तर्क करने और निष्कर्ष निकालने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। बच्चों को जहाँ कहीं भी संभव हो अधिक अन्वेषण के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए।
सर्वेक्षण और साक्षात्कार। सर्वेक्षण बच्चों को सार्थक अंतर्दृष्टि प्रदान करने के लिए जानकारी प्राप्त करने, एकत्रित करने और उपयोग करने में मदद करता है। बच्चों को स्वयं प्रश्न तैयार करने और इकट्ठा की गई आधार सामग्री का उपयोग करके विवरण तैयार करने के लिए प्रोत्साहित किया जा सकता है। लोगों के साथ बातचीत और उनका साक्षात्कार करना संचार कौशल को बढ़ाने, प्रश्नों को तैयार करने और सवाल पूछने, प्रतिक्रियाओं को दर्ज करने, विवरण तैयार करने आदि के कौशल विकसित करने में मदद करता है। अनुभव साझा करना, शिक्षक ऐसी परिस्थितियाँ निर्मित कर सकता है जहाँ प्रत्येक बच्चा बिना किसी हिचकिचाहट के विचार साझा करने में सक्षम हो। अभिव्यक्ति के अवसर मौखिक, लिखित, चित्र बनाकर या अन्य किसी भी रूप में हो सकते हैं। प्राथमिक कक्षा के बच्चों की व्यवहारिक और प्रस्तुति देने वाली गतिविधियों में भाग लेना अच्छा लगता है। रंगमंच बच्चों को कुछ वास्तविक और काल्पनिक चरित्रों पर अभिनय करने में मदद करता है, जो न केवल उनके आत्मविश्वास को बढ़ाता है, बल्कि इन पात्रों के मूल्यों, दृष्टिकोणों और भूमिकाओं से अंतःदृष्टि प्राप्त करने में भी मदद करता है। बच्चों को कुछ भूमिकाएँ देने से उन्हें बेहतर अधिगम और संदर्भों को आत्मसात करने में मदद मिलती है, जो न केवल उन्हें विभिन्न तरीकों से विषय वस्तु को जानने, समझने में मदद करती है, बल्कि उनके स्वभाव धारण करने में भी मदद करती है। क्षेत्र भ्रमण। क्षेत्र भ्रमण को अक्सर आनंद और मस्ती की गतिविधियों के रूप में माना जाता है। ईवीएस में इसका बहुत प्रयोग किया जाना चाहिए, लेकिन जब तक हम इसका उपयोग व्यवस्थित तरीके से बच्चों को अवधारणाएँ सिखाने और सामाजिक तथा पर्यावरणीय मुद्दों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए नहीं करेंगे, तब तक क्षेत्र भ्रमण ईवीएस पाठ्यक्रम के किसी भी उद्देश्य को पूरा करने में सहायक नहीं होगा। अधिगम संसाधन। ईवीएस के शिक्षण अधिगम में कई प्रकार के शिक्षण साधनों का उपयोग किया जा सकता है, जैसे मुद्रित पाठ्य पुस्तकों और अन्य पूरक तथा संपूरक पुस्तकों, ई संसाधन जैसे ऑडियो, वीडियो, पाठ, चित्र, तालिका, कार्टून आदि, प्राकृतिक और निर्मित वातावरण, व्यक्तियों तथा व्यक्तित्वों से जानकारी इत्यादि के रूप में हो सकता है और योजना और अधिगम अनुभव बनाना। अब बात करते हैं जल विषय का। तो जल विषय का दायरा और आयाम क्या है? जल स्रोतों के बारे में बच्चों की अपनी समझ है, क्योंकि वो इन्हें स्पष्ट स्थानों से जोड़ते हैं जो उन्हें पानी देखने, उपयोग हेतु लेने के लिए मिलते हैं। और कुछ बच्चे जल के स्रोतों के बारे में कुछ वैकल्पिक रूपरेखा तथा वैकल्पिक अवधारणा को भी मन में आश्रय दे सकते हैं। बच्चों को इससे उबरने में मदद करने के लिए महत्वपूर्ण है कि जल के स्रोतों के बारे में बच्चों के पिछले अनुभवों को इकट्ठा करें और उन्हें इस अवधारणा का निर्माण करने में सहयोग प्रदान करें। जल वैज्ञानिक सिद्धांत और प्रक्रियाएँ इकसठ बाई वन सिक्सटी अपनी विशिष्ट रासायनिक संरच, संरचना के कारण स्थिति, रंग, स्वाद और ध्रुवीयता जैसी विशेषताओं के संदर्भ में पानी सार्वभौमिक और अद्वितीय है और विभिन्न वैज्ञानिक घटना और सिद्धांतों का पता लगाने के लिए उत्कृष्ट अवसर प्रदान करता है। जल सांस्कृतिक पहलू है।
विभिन्न क्षेत्रों, धर्मों में विभिन्न अनुष्ठानों और प्रथाओं, नीतियों में जल निकायों, नदियों और पानी की भूमिका को पुनर्जीवित करना प्राचीन काल से ही हमारी संस्कृति का अभिन्न अंग रहा है। ये बच्चों की सामाजिक, सांस्कृतिक दुनिया को प्रकृति से जुड़ने और प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा के लिए उन्हें संवेदनशील बनाने के लिए पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। जल संरक्षण एक पर्यावरण की बहुत बड़ी चिंता है। एक दुर्लभ और मूल्यवान संसाधन होने की वजह से बच्चों को न केवल इसके प्रति संवेदनशील बनाने की आवश्यकता है, बल्कि इसके संरक्षण के लिए उन्हें सक्षम बनाने, उपयोग, कौशल और दृष्टिकोण से लैस करने की भी हो सकती है। लैस करने की भी हो सकती है। तो ये थे कुछ नोट्स इसके मॉड्यूल आठ के। अब इसके संबंधित कुछ प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पाठ्यचर्या संबंधी अपेक्षाओं और सीखने के प्रतिफलों के बारे में सही है? ऑप्शन है, पाठ्यचर्या संबंधी अपेक्षा और सीखने के प्रतिफलों के बीच कोई संबंध नहीं होता। प्रत्येक कक्षा के लिए सीखने के प्रतिफल अलग होते हैं। सीखने के प्रतिफल पाठ्यचर्या अपेक्षाओं को हासिल करने में मदद करेंगे। और चौथा है, प्रत्येक कक्षा के लिए पाठ्यचर्या अपेक्षाएँ अलग होती हैं। तो इसका सही उत्तर है, प्रत्येक कक्षा के लिए सीखने के प्रतिफल अलग होते हैं। प्रश्न दो है, कक्षा एक व दो में पर्यावरण अध्ययन। ऑप्शन एक, भाषा और गणित के साथ पढ़ाया जाता है। दूसरा, पढ़ाना संभव नहीं है। तीसरा, किसी भी तरह नहीं पढ़ाया जा सकता है। और चौथा, अलग विषय के रूप में पढ़ाया जाता है। तो उत्तर है, भाषा और गणित के साथ ही इसको पढ़ाया जाता है। प्रश्न तीन है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के सीखने सिखाने के उद्देश्यों में शामिल नहीं है। पहला, विद्यार्थियों को वैज्ञानिक नियम याद करने में मदद करना। दूसरा, विद्यार्थियों के उनके सामाजिक, सांस्कृतिक पर्यावरण को समझना। शिक्षार्थियों को उनके भौतिक पर्यावरण को समझने में मदद करना। शिक्षार्थियों को उनके परिवेश को जागरूक करना और महत्व बताना। तो इसका सही उत्तर है, शिक्षार्थियों को उनके नियम याद करने में मदद करना। प्रश्न चार है, विभिन्न मापदंडों के लिए विद्यार्थियों के सीखने की प्रगति और उनके स्तरों का पता लगाने के लिए निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सबसे उपयुक्त है? पहला लिखित परीक्षा, दूसरा मौखिक परीक्षा, तीसरा वर्कशीट, चौथा रुब्रिक्स। तो इसका सही उत्तर है वर्कशीट। प्रश्न पाँच, पर्यावरण को सुरक्षित करने वाले तीन आर हैं। पहला रिजर्व यानी आरक्षित करना, रिड्यूस यानी कम करना, रिसाइकिल यानी चकित करना। दूसरा है रिकवर, पुनः प्राप्त करना, रीयूज़ करना मतलब पुनः यूज़ करना, रिसाइकिल करना मतलब चकित करना।
तीसरा है रिकग्नाइज करना यानी कि पहचानना, रिसाइकलिंग मतलब चकित, रीयूज़ मतलब पुनः उपयोग करना और चौथा है रिड्यूस करना यानी कि कम करना, रीयूज़ करना यानी कि पुनः उपयोग और रिसाइकलिंग यानी कि चकित करना। तो इसका उत्तर है चौथा रिड्यूस करना यानी कम करना, रीयूज़ करना, रिसाइकिल करना। रिड्यूस, रीयूज़ एंड रिसाइकिल, ये थ्री आर सिस्टम हमारे पर्यावरण को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रश्न छः है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण अध्ययन शिक्षण अधिगम के अनुरूप नहीं है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक, प्रत्येक बच्चा अपने तरीके से अद्वितीय है। दूसरा, प्रत्येक बच्चा अपनी पाठ्यचर्या का सृजन करता है। तीसरा, प्रत्येक बच्चे का प्रश्न पूछने का अधिकार है। और चौथा, प्रत्येक बच्चा अपने ज्ञान का सृजन खुद करता है। तो ये पहला, तीसरा और चौथा तो ये सही लग रहे हैं। ऑप्शन नंबर दो कि प्रत्येक बच्चा अपनी पाठ्यचर्या का सृजन करता है, ये सही नहीं है। प्रश्न सात, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के बीच व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का बढ़ाने में मदद करता है? तो पहला ऑप्शन है कक्षा में सहयोगी और सहकारी रूप में सीखने को बढ़ावा देना, विषय पर प्रश्नोत्तरी आयोजित करना, संबंधित मुद्दे पर विशेष व्याख्यान आयोजित करना, कक्षा में इस पर शिक्षक द्वारा प्रतिदिन पाँच मिनट की बात करना। तो इसका उत्तर है कक्षा में सहयोगी और सहकारी रूप में सीखने को बढ़ावा देना। प्रश्न आठ है, प्राथमिक स्तर के पर्यावरण अध्ययन की पाठ्यचर्या में होना चाहिए। केवल पाठ्य पुस्तकों में संकल्पनाओं को पूरी व्याख्या पर ध्यान केंद्रित करें, आसपास की चीज़ों की जांच पड़ताल के अक्सर उपलब्ध अवसर उपलब्ध कराएँ, अध्याय के अंत में अधिक अभ्यास प्रश्न शामिल करें, शब्दों की पूर्ण रूप से सही परिभाषा पर अधिक जोर हो। तो इसका उत्तर है आसपास की चीज़ों की जाँच पड़ताल के अवसर उपलब्ध कराएँ। प्रश्न नौ है, पर्यावरण अध्ययन जिसे बढ़ावा नहीं देता है, पहला करके सीखना, दूसरा पूछताछ और जांच पड़ताल, तीसरा बहुत सवाल पूछना और चौथा परिभाषाओं को याद करना। तो इसका उत्तर है परिभाषाओं को याद करना। प्रश्न दस है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के अनुसार पर्यावरण अध्ययन के लिए कौन सा वाक्यांश सही है? पहला ऑप्शन है पर्यावरण अध्ययन को केवल पर्यावरण की संकल्पनाओं पर केंद्रित रहना चाहिए। दूसरा, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति एकल विषयक है। तीसरा, पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति अंतर विषयक है। और चौथा, पर्यावरण अध्ययन को विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की तरह अलग से पढ़ाया जाना चाहिए। तो इसका उत्तर है पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति अंतर विषयक है। प्रश्न ग्यारह है, चित्र एक में प्रश्न ग्यारह है जो इसमें एक चित्र दिया गया था मॉड्यूल में, सभी विषय पर्यावरण से जुड़े हैं, तो इसका उत्तर सही है कि गलत? तो इसका उत्तर है सही। प्रश्न बारह, केवल सामाजिक विज्ञान और राजनीति विज्ञान पर्यावरण अध्ययन से जुड़े हैं, तो सही है कि गलत? गलत है ये।
प्रश्न तेरह, पर्यावरण अध्ययन कला, शिक्षा, गणित और भाषा से संबंधित नहीं है, तो सही है कि गलत? तो ये गलत है। प्रश्न चौदह, स्वास्थ्य शिक्षा पर्यावरण अध्ययन में एक विषय के रूप में शामिल है, सही है गलत? ये सही है। प्रश्न पंद्रह, जल संस्थानों में पीने योग्य न पीने योग्य दोनों जल होते हैं, जी हाँ ये सही है। प्रश्न सोलह, जल संग्रह इकाइयाँ केवल मानव द्वारा निर्मित हैं, गलत या सही? तो उत्तर सही है। प्रश्न सत्रह, सभी जल भंडारण इकाइयाँ जल संसाधन भी हैं, ये सही है कि गलत? तो ये गलत है। तो इस तरह ये कुछ प्रश्न और हैं भी। प्रश्न अठारह, जल संसाधन प्राकृतिक व मानव निर्मित दोनों हैं, सही है कि गलत? ये सही है। प्रश्न उन्नीस, सभी जल संसाधन जल भंडारण इकाइयाँ भी हैं, सही है कि गलत? ये सही है। तो इस तरह ये प्रश्न भी मैंने आपको बता दिए और कुछ जो मेन पॉइंट्स थे वो भी आपको बता दिए। इस मॉड्यूल के बाद अब मॉड्यूल नौ लाऊंगी आपके लिए, तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.